दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, आप जानते हैं कि हमारे देश में कोरोना का संक्रमण बहुत ही तीव्र गति से बढ़ रहा है। कोरोना के चलते हमारी यूपी बोर्ड या सीबीएसई बोर्ड, आईसीएसई बोर्ड सभी की परीक्षाएँ अभी तक नहीं हो पाई हैं, ठीक ना, चाहे वो हाई स्कूल की हो चाहे वो इंटरमीडिएट की हो। हालाँकि हाई स्कूल के कुछ बच्चे जो है, जैसे सीबीएसई के बच्चे प्रमोटेड हो चुके हैं, लेकिन अभी भी उनमें संशय बरकरार है। हालाँकि बारहवीं की परीक्षा को बारहवीं की परीक्षा रद्द करने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई इकतीस को होनी है। यदि अगर सरकार से हम ये गुहार लगाना चाहेंगे, यदि अगर आपको परीक्षा करवानी है तो आप एकदम कंफर्म कर दीजिए कि हम परीक्षा करवाएंगे। आप क्यों आज नहीं कल टाल रहे हैं भाई? उसमें विद्यार्थी जो हैं वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि पता नहीं परीक्षा होगी कि नहीं होगी, लोग पढ़ भी नहीं रहे हैं। अगर आपको परीक्षा करवानी है तो आप सीधे एकदम कंफर्म कर दीजिए कि हम आज नहीं तो कल परीक्षा करवाएंगे, परिस्थिति कुछ भी हो, हमें आपकी जान की परवाह नहीं है, परीक्षा लेंगे तो लेंगे। भाई आप बताइए, आज सुनवाई कर रहे हैं, कल सुनवाई कर रहे हैं, इकतीस को है, फिर एक को जाएगी, फिर दो को जाएगी, ये सुनवाई कब तक चलती रहेगी बताइए? ये सुनवाई कब तक चलती रहेगी? एक बार फिर जो है आप जो है बारहवीं की परीक्षा जो है इतना जोर पकड़ लिया है कि हम ये सरकार कंफर्म ही नहीं कर पा रही है कि परीक्षा करवाएं कि ना करवाएं। तो दोस्तों, इससे पूरी खबर क्या है हम आपको पल बताते हैं। जैसे बारहवीं की परीक्षा रद्द करने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई इकतीस को होगी, ठीक ना, इकतीस को होनी है इस पर सुनवाई। अब सुनवाई क्या होती है अब ये तो इकतीस को पता चलेगा। शीर्ष न्यायालय ने कहा केंद्र सरकार एक जून को इस मुद्दे पर फैसला ले सकती है, ठीक ना, एक जून को इस मुद्दे पर फैसला ले सकती है कि क्या करना है। भाई एक जून को फैसला लेगी, पता नहीं एक जून को ले पाएगी कि नहीं ले पाएगी, फिर अगली तारीख पे ये जान लीजिए कि तारीख तारीख पे तारीख आ रही है। इसमें सरकार का नुकसान नहीं है, नुकसान बच्चों का है। बच्चे आज नहीं तो कल इसी तरह लगे हुए हैं कि पता नहीं होगी कि नहीं होगी, होगी कि नहीं होगी। तो चलिए, कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए सीबीएसई और आईसीएसई की बारहवीं की परीक्षा रद्द करने की मांग वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट अब सोमवार को सुनवाई करेगा। अदालत ने शुक्रवार को होने वाली सुनवाई टाल दी है। देखिए, अब शुक्रवार को सुनवाई थी, वो सुनवाई टाल दी गई है, अब इकतीस को सुनवाई होगी, ये भी सुनवाई टल ही जाएगी, ठीक ना। जस्टिस ए एम खानविलकर और जस्टिस दिनेश माहेश्वरी की पीठ ने सोमवार को सुनवाई की शुरुआत में याचिकाकर्ता ममता शर्मा से सवाल किया कि क्या उन्होंने सीबीएसई को सीबीएसई को याचिका की प्रति सौंपी है। जवाब नहीं में मिलने पर पीठ ने याचिकाकर्ता को सीबीएसई के साथ केंद्र सरकार को याचिका के प्रति देने का निर्देश देते हुए सुनवाई इकतीस को टाल दी। जस्टिस माहेश्वरी ने कहा कि केंद्र सरकार एक जून को इस मुद्दे पर फैसला ले सकती है। अभी देखिए कंफ्यूजन बना हुआ है, ले सकती है, पता नहीं लेगी कि नहीं लेगी, ठीक ना। संक्षिप्त सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता वकील ममता शर्मा ने सुप्रीम कोर्ट में राज्य बोर्ड परीक्षाओं को लेकर स्वतः संज्ञान में लेने और सभी राज्यों को नोटिस जारी करने का आग्रह किया। इस पर पीठ ने याचिकाकर्ता से कहा, आशावादी रहिए, आशावादी रहिए। देखिए सोमवार तक समाधान निकल सकता है। देखिए हमने कहा ना, अभी भी कंफ्यूजन बरकरार है, निकलेगा कि नहीं निकलेगा ये कंफर्म नहीं है। याचिका में केंद्र, सीबीएसई और icse को बारहवीं की परीक्षा रद्द करने का निर्देश देने और निश्चित समय सीमा में परिणाम घोषित करने के लिए वस्तुपरक तैयारी प्रणाली तैयारी तैयार करने का आग्रह किया गया है। देखिए इधर कह रहे हैं परीक्षा होगी, अभी इस पे निर्णय लेंगे। अब इधर कह रहे हैं कि परीक्षा जो है रिजल्ट घोषित करने के लिए, ठीक ना। देखिए इस पे परीक्षा रद्द करने के लिए एनएसयूआई का प्रदर्शन भी हो रहा है कि परीक्षा रद्द की जाए, लेकिन आपको एक चीज़ इसमें ध्यान रखना होगा कि जो ये रद्द करने की याचिका जो है प्रदर्शन कर रहे हैं, ये अपने हर तरह की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए आप देख रहे हैं कि पीपी किट पहनकर ये प्रदर्शन कर रहे हैं, ठीक ना। पीपी किट पहनकर ये प्रदर्शन कर रहे हैं। तो चलिए और इस पे खबर क्या है, कांग्रेस की छात्र इकाई, दोस्तों कांग्रेस की छात्र इकाई राष्ट्रीय छात्र संघ एनएसयूआई ने सोमवार को बारहवीं की बोर्ड परीक्षा रद्द करवाने की मांग को लेकर मांग को लेकर सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करवाया, ठीक ना, विरोध दर्ज करवाया है। देखिए विरोध विरोध इस पे बहुत हो रहा है, लेकिन अभी सरकार का इस पे कुछ रवैया जो है साफ नहीं दिख रहा है कि वो क्या करेंगे। शास्त्री भवन के सामने केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के बाहर अपनी मांग रखी। इस दौरान पहले सुरक्षा फिर परीक्षा। देखिए ये तो भाई बात पक्की है कि पहले सुरक्षा, यदि अगर हमारी जान ही नहीं रहेगी तो हम परीक्षा देकर क्या करेंगे। पहले सुरक्षा फिर परीक्षा के नारे भी लगाए गए। एनएसयूआई संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष नीरज कुंदन की अगुवाई में कुछ याचिकाकर्ताओं ने सामाजिक दूरी का पालन करते हुए शिक्षा मंत्रालय के दफ्तर के सामने प्रदर्शन किया। विरोध प्रदर्शन के दौरान एनएसयूआई के कार्यकर्ताओं ने नारे लगाए। नीरज ने कहा कि महामारी के समय भी छात्र को हर रोज मानसिक रूप से प्रताड़ित कर इस सरकार ने हमें निकेतिक प्रदर्शन, सांकेतिक प्रदर्शन के लिए मजबूर कर दिया है। दोस्तों, ये सरकार में मजबूर तो कर ही दिया गया है। तो आप ये न्यूज़ आप देख रहे हैं, अभी भी सरकार का रवैया इस पे साफ नहीं है कि परीक्षाएं कब तक होंगी। तो आप हमारे चैनल RN Institute Allahabad के संग बने रहिए। हम आपको सबसे पहले ऑथेंटिक न्यूज़, सही न्यूज़ देते हैं, चाहे वो शिक्षा से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ हो। अगर ये न्यूज़ हमारी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ये न्यूज़ अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। थैंक्स, धन्यवाद।